परिचय। छात्रों, हमें दो बिंदु ए और बी दिए गए हैं। हम एक स्ट्रेट एज या एक पैमाने के प्रयोग द्वारा एक रेखा खींच सकते हैं। हम वो पैटर्न ज्ञात करना चाहते हैं जिसके द्वारा बिंदु ए और बी संबंधित हैं। एक तरीका यह है कि अपनी गतियों को रिकॉर्ड करते हुए बिंदु ए से बिंदु बी तक जाने की व्याख्या करना। ये गतियाँ क्या हैं, सर? हम देख सकते हैं कि ऊपर की गति धनात्मक है, जबकि नीचे की गति ऋणात्मक है। इसी तरह दाहिनी ओर की गति धनात्मक है, जबकि बाईं ओर की गति ऋणात्मक है। ध्यान दें कि बिंदु ए से बी तक जाने के लिए हम दो इकाई ऊपर की ओर और फिर तीन इकाई दाईं ओर जाते हैं। रेखा की ढाल को अक्षर से निरूपित करते हैं, जिसे ऊपर या नीचे की गति बटे दाईं या बाईं ओर की गति के रूप में व्यक्त किया जाता है। सर, क्या आप रेखा की ढाल के बारे में हमें विस्तार से बताएँगे? हाँ, बिल्कुल। चलो, मैं तुमको सरल रेखाओं और रेखा की ढाल के बारे में बताता हूँ। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। निर्देशांक ज्यामिति के आधारों को समझना। एक रेखा की ढाल की व्याख्या करना। दो रेखाओं के बीच के कोण की व्याख्या करना। तीन बिंदुओं की संरेखता को समझना। क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं को समझना। बिंदु ढाल रूप और दो बिंदु रूप लिखना। निर्देशांक ज्यामिति के आधार। कार्तीय निर्देशांक ज्यामिति। एक क्रमित युग्म ए बी को निरूपित करने के लिए हम दो संदर्भ रेखाएँ लेते हैं, जो परस्पर लंबवत होती हैं। ऐसे एक तल में क्रमित युग्म ए बी एक बिंदु पी के द्वारा निरूपित होता है। इस प्रकार की ओ ए बराबर ए और ओ बी बराबर बी। निकाय कार्तीय निर्देशांक ज्यामिति कहलाता है। दो बिंदुओं के बीच की दूरी।
दो बिंदुओं A x एक y एक और B x दो y दो के बीच की दूरी लंबाई ए बी है, बराबर x दो माइनस एक्स एक वर्ग प्लस y दो माइनस वाई एक वर्ग का वर्गमूल। विभाजन सूत्र। बिंदु के निर्देशांक जो x1, y1 और x2, y2 को मिलाने वाले रेखाखंड को आंतरिक रूप से m अनुपात n के अनुपात में विभाजित करता है। बिंदु के निर्देशांक जो x1, y1 और x2, y2 को मिलाने वाले रेखाखंड को बाह्यता m अनुपात n के अनुपात में विभाजित करता है। यदि बिंदु ए बी का मध्य बिंदु है तो ये ए बी को एक अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है। अतः इसमें निर्देशांक x बराबर x एक प्लस एक्स दो बटे दो और y बराबर y एक प्लस वाई दो बटे दो हैं। यह सूत्र मध्य बिंदु सूत्र कहलाता है। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल। यदि त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक a x एक y एक, b x दो वाई दो और c x तीन वाई तीन हैं, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। एक बटे दो का मापांक गुणा एक्स एक गुणा वाई दो माइनस वाई तीन प्लस एक्स दो गुणा वाई तीन माइनस वाई एक प्लस एक्स तीन गुणे वाई एक माइनस वाई दो। या एक बटे दो सारणिक पहली पंक्ति एक्स एक वाई एक एक। दूसरी पंक्ति एक्स दो वाई दो एक। तीसरी पंक्ति एक्स तीन वाई तीन एक। निर्देशांक ज्यामिति के आधार का उदाहरण। उदाहरण, बिंदुओं छह माइनस चार और तीन शून्य के बीच की दूरी ज्ञात करें। हल, बिंदुओं छह माइनस चार और तीन शून्य के बीच की दूरी है पाँच इकाई। उदाहरण, वह अनुपात ज्ञात करें जिसमें रेखाखंड ए दो माइनस एक और बी पाँच दो एक्स अक्ष को विभाजित करता है।
हल। मान लें x अक्ष रेखा को बिंदु P x y पर इस प्रकार काटती है कि AP बटे BP बराबर है लैम्डा अनुपात एक के, जिसका तात्पर्य है कि y बराबर शून्य, अर्थात लैम्डा y दो प्लस y एक बटे लैम्डा प्लस एक बराबर शून्य, जिसका तात्पर्य है कि दो लैम्डा प्लस माइनस एक बटे लैम्डा प्लस एक बराबर शून्य, अर्थात लैम्डा बराबर एक बटे दो, जिसका तात्पर्य है कि AP बटे BP बराबर एक बटे दो अनुपात एक। रेखा की ढाल। एक रेखा की ढाल या प्रवणता। यदि थीटा सरल रेखा का x अक्ष की धन दिशा से झुकाव के कोण को व्यक्त करता है तो m बराबर tan थीटा शून्य थीटा से छोटा या थीटा के बराबर है, जो 180 डिग्री से कम है, रेखा की ढाल है। उस रेखा की ढाल जिसका झुकाव 90 डिग्री हो, परिभाषित नहीं है। रेखा की ढाल जब रेखा पर किन्हीं भी दो बिंदुओं के निर्देशांक दिए गए हों। यदि P x1 y1 और Q x2 y2 रेखा पर किन्हीं भी दो बिंदुओं के निर्देशांक हैं तो इसकी ढाल है m बराबर y2 माइनस वाई एक बटे x दो माइनस एक्स एक बराबर कोटियों का अंतर बटे भुजाओं का अंतर। दो रेखाओं के उनकी ढालों के पदों में परस्पर समांतर और लंब होने का प्रतिबंध। मान लें कि एक निर्देशांक तल में ऊर्ध्वेतर रेखाओं L1 और L2 की ढालें क्रमशः M1 और M2 हैं। समांतर रेखाएँ। दो ऊर्ध्वेतर रेखाएँ L1 और L2 समांतर होती हैं। यदि और केवल यदि उनकी ढालें समान हों, अर्थात M1 बराबर M2। लंबवत रेखाएँ। दो ऊर्ध्वेतर रेखाएँ L1 और L2 परस्पर लंबवत होती हैं, यदि और केवल यदि उनकी ढालें परस्पर ऋणात्मक व्युत्क्रम हैं, अर्थात M1 M2 बराबर माइनस एक।
रेखा की ढाल का उदाहरण। उदाहरण, उस रेखा की ढाल ज्ञात करें जो मूल बिंदु तथा बिंदुओं P शून्य माइनस चार और B आठ शून्य को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु से होकर गुजरती है। हल, बिंदुओं P शून्य माइनस चार और B आठ शून्य को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु चार माइनस दो है। यह ज्ञात है कि बिंदुओं x1, y1 और x2, y2 से जाने वाली एक ऊर्ध्वेतर रेखा की ढाल अर्थात m होती है। M बराबर y2 माइनस वाई एक बटे x2 माइनस एक्स एक। X दो बराबर नहीं है x1 के। इसलिए शून्य शून्य और चार माइनस दो से होकर जाने वाली रेखा की ढाल है माइनस दो माइनस शून्य बटे चार माइनस शून्य बराबर माइनस दो बटे चार बराबर माइनस एक बटे दो। अतः रेखा की अभीष्ट ढाल माइनस एक बटे दो है। दो रेखाओं के बीच का कोण। जब दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करती हैं तो उनके बीच के कोण को उस कोण के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिससे रेखाओं में से एक को इस प्रकार घुमाया जाए कि वो दूसरी रेखा की संपाती हो। उदाहरण के लिए, कोण फाई रेखाओं L1 और L2 के बीच न्यून कोण है। अल्फ़ा दो बराबर अल्फ़ा एक प्लस फाई। इसलिए फाई बराबर अल्फ़ा दो माइनस अल्फ़ा एक। रेखाओं L1 और L2 की ढालों से टेन फाई बराबर टेन अल्फ़ा दो माइनस अल्फ़ा एक। दो कोणों के मध्य अंतर की स्पर्श जया के लिए त्रिकोणमितीय सर्वसमिका का उपयोग करने पर। बराबर टेन अल्फ़ा दो माइनस टेन अल्फ़ा एक बटे एक प्लस टेन अल्फ़ा एक गुणा टेन अल्फ़ा दो। झुकाव कोण की स्पर्श जया को पुनः रेखा की ढाल कहने पर हमारे पास है टेन अल्फ़ा एक बराबर एम एक अर्थात एल एक की ढाल। टेन अल्फ़ा दो बराबर एम दो अर्थात एल दो की ढाल। इस प्रकार की एम दो अधिक है एम एक से।
उपरोक्त चर्चा से प्राप्त स्पर्श जया सूत्र में इन व्यंजकों को प्रतिस्थापित करने पर हमारे पास है टेन फाई बराबर एम दो माइनस एम एक बटे एक प्लस एम एक गुणा एम दो। साथ ही टेन फाई बराबर टेन एक सौ अस्सी डिग्री माइनस थीटा बराबर माइनस टेन थीटा बराबर माइनस एम दो माइनस एम एक बटे एक प्लस एम एक एम दो, जहाँ एक प्लस एम एक एम दो बराबर नहीं है शून्य के। यदि टेन थीटा धनात्मक होगा तो टेन फाई ऋणात्मक होगा, जिसका अर्थ है कि थीटा न्यून कोण होगा और फाई अधिक कोण होगा। और यदि टेन थीटा ऋणात्मक होगा तो टेन फाई धनात्मक होगा, जिसका अर्थ है कि थीटा अधिक कोण होगा और फाई न्यून कोण होगा। मान लें कि रेखाओं L1 और L2 के बीच के न्यून कोण थीटा को इस प्रकार व्यक्त करते हैं, जिसकी ढालें क्रमशः m1 और m2 हैं। टेन थीटा बराबर m2 माइनस एम एक का मापांक बटे एक प्लस एम एक एम दो, जहाँ एक प्लस एम एक एम दो शून्य के बराबर नहीं है। दो रेखाओं के बीच के कोण का उदाहरण। उदाहरण, एक रेखा की ढाल एक दूसरी रेखा की ढाल की दोगुनी है। यदि उनके बीच के कोण की स्पर्श जया एक बटे तीन है तो रेखाओं की ढालें ज्ञात करें। हल। मान लें कि दो दी गई रेखाओं के बीच की ढालें m1 और m इस प्रकार हैं कि m1 बराबर दो एम। हम जानते हैं कि ढालों m1 और m2 वाली रेखाओं के बीच का कोण थीटा हो तो टेन थीटा बराबर m2 माइनस एम एक का मापांक बटे एक प्लस एम एक एम दो। दिया है कि दो रेखाओं के बीच के कोण की स्पर्श जया एक बटे तीन है, इसलिए एक बटे तीन बराबर m माइनस दो एम का मापांक बटे एक प्लस दो एम गुणा एम। हल करने पर हम प्राप्त करते हैं m बटे एक प्लस दो एम वर्ग।
स्थिति एक एक बटे तीन बराबर माइनस एम बटे एक प्लस दो एम वर्ग। हल करने पर हमें प्राप्त होता है m बराबर माइनस एक या m बराबर माइनस एक बटे दो। यदि m बराबर माइनस एक तो रेखाओं की ढालें माइनस एक और माइनस दो हैं। यदि m बराबर माइनस एक बटे दो तो रेखाओं की ढालें माइनस एक बटे दो और माइनस एक हैं। स्थिति द्वितीय, एक बटे तीन बराबर m बटे एक प्लस दो एम वर्ग। हल करने पर हम प्राप्त करते हैं m बराबर एक या m बराबर एक बटे दो। यदि m बराबर एक तो रेखाओं की ढालें एक और दो हैं। यदि m बराबर एक बटे दो तो रेखाओं की ढालें एक बटे दो और एक हैं। अतः रेखाओं की ढालें माइनस एक और माइनस दो या माइनस एक बटे दो और माइनस एक या एक और दो या एक बटे दो और एक हैं। तीन बिंदुओं की समरेखता। इस आकृति को देखें। यहाँ बिंदु A, B और C समरेखीय हैं, क्योंकि वे एक ही रेखा पर स्थित हैं। या हम कह सकते हैं कि तीन बिंदु समरेखीय होते हैं। यदि और केवल यदि ए बी की ढाल बराबर बी सी की ढाल। इसे अच्छी तरह से समझने के लिए आइए एक उदाहरण लेते हैं। उदाहरण, दी गई जनसंख्या और वर्ष के आलेख पर विचार करें। इसका प्रयोग करते हुए रेखा ए बी की ढाल ज्ञात करें। ज्ञात करें कि वर्ष 2010 में जनसंख्या क्या होगी। हल, चूँकि रेखा ए बी बिंदुओं ए उन्नीस सौ पिचासी बानवे और बी उन्नीस सौ पिचानवे सत्तानवे से होकर जाती है, अतः इसकी ढाल है सत्तानवे माइनस बानवे बटे उन्नीस सौ पिचानवे माइनस उन्नीस सौ पिचासी बराबर पांच बटे दस बराबर एक बटे दो। मान लें वर्ष 2010 में जनसंख्या y हो जाएगी, तब दिए गए आलेख के अनुसार रेखा AB को बिंदु C 2010 y से गुजरना चाहिए, इसलिए AB की ढाल बराबर BC की ढाल एक बटे दो बराबर y माइनस सत्तानवे बटे दो हजार दस माइनस उन्नीस सौ पिचानवे।
इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर एक सौ चार दशमलव पाँच। इस प्रकार रेखा AB की ढाल एक बटे दो है, जबकि वर्ष 2010 में जनसंख्या 104.5 करोड़ हो जाएगी। रेखा के समीकरणों के विविध रूप। X अक्ष का समीकरण। यदि x अक्ष पर प्रत्येक बिंदु के y निर्देशांक शून्य हो और यदि x अक्ष पर कोई बिंदु P x y हो तो y बराबर शून्य होगा। Y अक्ष का समीकरण। यदि y अक्ष पर प्रत्येक बिंदु के x निर्देशांक शून्य हो और यदि y अक्ष पर एक बिंदु P x y हो तो x बराबर शून्य होगा। Y अक्ष के समांतर एक रेखा का समीकरण। मान लें एक रेखा y अक्ष से a दूरी पर स्थित एक बिंदु P पर y अक्ष के समांतर है तो भुज निर्देशांक x बराबर b या x बराबर माइनस बी है। अतः y अक्ष के समांतर रेखा का समीकरण है x बराबर b या x बराबर माइनस बी। X अक्ष के समांतर एक रेखा का समीकरण। मान लें एक रेखा x अक्ष से a दूरी पर स्थित एक बिंदु A पर y अक्ष के समांतर है तो y निर्देशांक कोटि y बराबर a या y बराबर माइनस a। तब y बराबर a या y बराबर माइनस a। X अक्ष के समांतर एक रेखा का समीकरण है। बिंदु ढाल रूप और दो बिंदु रूप। सरल रेखा समीकरणों का अन्य रूप बिंदु ढाल रूप कहलाता है। इसके लिए वे एक बिंदु x एक y एक और एक ढाल m देती हैं और उन्हें आपको इस सूत्र में रखना होता है। Y माइनस वाई एक बराबर m गुणा x माइनस एक्स एक। उदाहरण, उस सरल रेखा का समीकरण ज्ञात करें जिसकी ढाल m बराबर चार और जो बिंदु माइनस एक माइनस छह से गुजरती है। हल दिया है m बराबर चार, x एक बराबर माइनस एक और y एक बराबर माइनस छह। इन मानों को बिंदु ढाल रूप में रखें और y बराबर के लिए हल करें।
Y माइनस वाई एक बराबर m गुणा x माइनस एक्स एक। इन मानों को उपरोक्त समीकरण में रखकर y के लिए हल करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर चार एक्स माइनस दो, जो अभीष्ट समीकरण है। दो बिंदु रूप। हम एक रेखा का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं, यदि हम उस रेखा पर स्थित किन्हीं भी दो बिंदुओं को जानते हैं, जहाँ x एक वाई एक और x दो वाई दो दो दिए गए बिंदु हैं। उदाहरण, बिंदुओं माइनस एक, तीन और चार, माइनस दो को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात करें। हल, बिंदुओं x एक वाई एक और x दो वाई दो से जाने वाली रेखा का समीकरण है। Y माइनस वाई एक बराबर y दो माइनस वाई एक बटे एक्स दो माइनस एक्स एक गुणा x माइनस एक्स एक। अतः अभीष्ट रेखा का समीकरण होगा x प्लस वाई माइनस दो बराबर शून्य। क्या आप जानते हैं? ज्यामिति में एक बिंदु के बाद अगली सबसे आधारभूत अवधारणाओं में से एक सरल रेखा है। यहाँ सरल रेखाओं के बारे में कुछ तथ्य दिए गए हैं। एक सरल रेखा सीधी होती है, क्योंकि रेखा पर स्थित कोई भी दो खंड एक दूसरे से 180 डिग्री का कोण बनाते हैं। एक सरल रेखा पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच निकटतम दूरी रेखा पर उन्हें जोड़ने वाले बिंदुओं से होकर जाती है। सरल रेखा की ढाल ये मापती है कि रेखा का झुकाव कितना है। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। बिंदुओं x1, y1 और x2, y2 से गुजरने वाली ऊर्ध्वेतर रेखा के समीकरण की ढाल m निम्न है। यदि कोई रेखा x अक्ष की धन दिशा के साथ अल्फा कोण बनाती है तो रेखा की ढाल को m बराबर tan अल्फा से व्यक्त करते हैं। क्षैतिज रेखा की ढाल शून्य होती है और ऊर्ध्वाधर रेखा की ढाल अपरिभाषित होती है। M1 और M2 ढालों वाली रेखाओं L1 और L2 के बीच का न्यून कोण निम्न होता है। दो रेखाएँ समांतर होती हैं यदि और केवल यदि उनकी ढालें बराबर हों। दो रेखाएँ लंबवत होती हैं यदि और केवल यदि उनकी ढालों का गुणनफल माइनस एक हो। तीन बिंदुओं ए, बी और सी संरेखीय होते हैं यदि और केवल यदि ए बी की ढाल बराबर बी सी की ढाल हो।
X अक्ष से a दूरी वाली क्षैतिज रेखा का समीकरण या तो y बराबर a या y बराबर माइनस ए होता है। Y अक्ष से b दूरी वाली ऊर्ध्वाधर रेखा का समीकरण या तो x बराबर b या x बराबर माइनस बी होता है। बिंदु x, y, m ढाल वाली रेखा पर स्थित है और निश्चित बिंदु x शून्य, y शून्य से होकर जाते हैं। यदि और केवल यदि इसके निर्देशांक निम्न समीकरण को संतुष्ट करते हैं। बिंदुओं x1, y1 और x2, y2 से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण है।